दोस्तों ये है मेरे हाथ में दो diode जिनका काम होता है ac current को dc current में कन्वर्ट करना। आज के इस वीडियो में हम लोग diode को चेक करना सीखेंगे कि Multimeter से इन्हें कैसे चेक किया जाता है। टेस्टिंग करने से पहले इस diode के बारे में थोड़ी सी जानकारी मैं आपको दे देता हूँ। जो सिल्वर पट्टी वाला जो सिरा होता है ये कैथोड होता है और ये वाला जो सिरा होता है ये एनोड होता है। कैथोड जो होता है वो नेगेटिव होता है और ये वाला जो सिरा होता है एनोड वाला ये पॉजिटिव होता है। जो आपका Multimeter है इस Multimeter को कंटिन्यूटी वाले रेंज पे आपको सिलेक्ट कर लेना है। एनोड की तरफ आपको पॉजिटिव रखना है और जहां पर कैथोड होता है वहां पर आपको नेगेटिव पिन को रखना है, यानी कि ब्लैक वायर की लीड को यहां पर लगा देना है। और लगाने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं कि मीटर में कुछ ना कुछ रीडिंग दिखाना शुरू कर देगा। उसके बाद दोस्तों आपको सिंपल क्या करना है, इसे दोबारा से रिवर्स कर लेना है। अब कैथोड पर आपको पॉजिटिव वाली पिन लगानी है और एनोड पर आपको नेगेटिव लीड को लगा देना है। अब आप देख सकते हैं कि ये वन दिखा रहा है, तो इसका मतलब हमारा diode सही है। तो एक तरफ लगाने पर आपको रीडिंग दिखाना चाहिए और दूसरी तरफ जब रिवर्स कर देते हैं इसे तो वहां पर आपको कोई भी रीडिंग नहीं दिखाना चाहिए, तभी हमारा diode सही माना जाएगा, क्योंकि ये फॉरवर्ड बायस में काम करता है और रिवर्स बायस में ये काम नहीं करता है। चेक करने का ये तरीका आपको कैसा लगा मुझे कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करो, शेयर करो और चैनल को सब्सक्राइब करो।